आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Friends, welcome. So the question is, which of these is not sexually transmitted disease? A. AIDS, B. Syphilis, C. Typhoid, D. Gonorrhea. So guys, यहाँ हमसे बोला जा रहा है फ्रॉम द गिवन ऑप्शन कौन सा डिजीज जो है वो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड नहीं है, ठीक है। सो गाइस, अगर हम बात करें सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज मतलब एस टी डीज, तो एस टी डीज वो डिजीज होते हैं which are spreaded through sexual intercourse, ठीक है। तो एस टी डीज वो डिजीज़ होते हैं जो सेक्सुअल इंटरकोर्स की वजह से स्प्रेड होते हैं। ओके, सो गाइस, इसमें अगर हम अपने ऑप्शंस देखें तो हमारा पहला ऑप्शन है एड्स, ठीक है। एड्स का फुल फॉर्म है guys acquired immuno deficiency syndrome, ठीक है। सो गाइस, बेसिकली क्या रहता है, ये जो हमारा डिजीज़ है ये है एक viral disease which is caused by H I V virus, that is human immuno deficiency virus, ठीक है। सो गाइस, ये जो एच आई वी वायरस है हमारा, ठीक है, ये कैसे स्प्रेड होता है? ये सेक्सुअली स्प्रेड होता है, मतलब इसका जो इन्फेक्शन है, a healthy person can get infected by sexual intercourse, ठीक है। तो ये one of the reason, one of the mode है इसके स्प्रेड का, ठीक है। बाकी जो अगर हम बात करें तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन या फिर इन्फेक्टेड मदर से उसका फीटस में जो इन्फेक्शन है वो भी जा सकता है, ठीक है। तो ऐसे कुछ इसके मोड हैं ट्रांसमिशन के, ओके। तो ये ए जो एड्स है ये एक एक्स एस टी डी है, that is sexually transmitted disease है। देन सिफिलिस जो है ये भी एक एस टी डी है, ठीक है। It is cause by a bacteria which is Treponema pallidum, ठीक है। देन हमारा तीसरा ऑप्शन है टाइफाइड, ठीक है। तो गाइस ये जो टाइफाइड है ये एक एस टी डी नहीं है, ठीक है। तो it is caused by bacterium that is Salmonella typhi. और ये जो हमारा डिजीज़ है ये कैसा है, ये बेसिकली इसका जो ट्रांसमिशन रहता है it is faeco oral route, ठीक है। देन हमारा लास्ट ऑप्शन है गोनोरिया। तो जो गोनोरिया है ये भी एक एस टी डी है, ठीक है, and it is caused by a bacteria that is Neisseria gonorrhoeae, ठीक है। तो ये भी एक एस टी डी है, ओके। सो गाइस, अब इन ऑप्शंस में से जो हमारा टाइफाइड है वो sexually transmitted disease that is S T D नहीं है। So the option is correct option is option C. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।